Hey everyone, so our today's topic is Nat of class 5th English from book Celebrate Pearson. So let's start with the warm up first. What quality or talent do you have which is unique to you? Tell the class about it. Quality होती है गुण, टैलेंट होता है प्रतिभा। सो, आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है कि आप में ऐसा कौन सा गुण और टैलेंट है जो आप में सबसे ज़्यादा यूनिक है, मतलब आपके बाकी क्लासमेट से अलग टैलेंट है आप में, उसके बारे में अपने क्लासमेट्स को बताइए। So before moving on let us read about the author first. So ये जो चैप्टर है हमारा Nat, ये किसके द्वारा लिखा गया है? इसके ऑथर हैं Louisa May Alcott. So Louisa May Alcott का जन्म 1832 में हुआ और इनकी डेथ 1888 में हुई। ये एक अमेरिकन नॉवलिस्ट थी जो बहुत ही फेमस थी अपने नॉवल लिटिल वुमेन के लिए, और वो नॉवल कब पब्लिश हुआ? 1868 में। The Alcott family was never financially well off. Financially होता है रिलेटेड टू मनी, यानी जो उनकी फाइनेंशियल कंडीशन थी वो अच्छी नहीं थी। तो लुइसा जो है उसने बहुत से काम किए as a teacher, mistress, governess, domestic help और, और तो और उसने एक राइटर के तौर पर भी काम किया अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए। उसने अलग-अलग कंडीशन के अंडर लिखना शुरू किया और उसने ठान लिया कि वो अब लिखेगी। जो उसका नॉवल था लिटिल वुमेन, उसको इतनी ज़्यादा सक्सेस मिली कि वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो गई, यानी उससे बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली थी उसको। उसने अपनी पहली किताब जो लिखी उसका नाम था फ्लावर फैबल्स, और वो कब लिखी उसने? जब वो 16 साल की थी। Let's move on to the story now. The story begins with the arrival of Nat, a shy young orphan at a school. Read on to find out what happens next. कहानी एक स्कूल में एक शर्मीले युवा अनाथ Nat के आने से शुरू होती है। आगे क्या होता है जानने के लिए पढ़िए। देखिए, यंग होता है जवां और ऑर्फन होता है अनाथ। सो इस कहानी की शुरुआत कहाँ से हो रही है? एक लड़का है जिसका नाम Nat है और वो अनाथ है और वो स्कूल में आता है और उसके बाद क्या होता है वो इस कहानी में हम पढ़ेंगे। The omnibus left him in front of a big gate. Omnibus होता है एक पब्लिक व्हीकल जो कि बहुत से लोगों को एक साथ कैरी करने के लिए बनाई गई होती है। लाइक बहुत से यात्री, बहुत से पैसेंजर उस गाड़ी पे बैठ सकते हैं, जैसे कि हमारी मैटाडोर्स, बसेस हो गई। तो ओमनीबस जो है Nat को एक बड़े से गेट के सामने उतार देती है। A man open the gate.
एक आदमी गेट को खोलता है। The little boy who had just arrived was shabbily dressed. Shabbily होता है बहुत ही गंदे तरीके से। तो एक छोटा सा लड़का जो अभी अभी आया है वो बहुत ही गंदे तरीके से ड्रेस्ड हुआ होता है, यानी उसने बहुत ही गंदे से कपड़े पहने हुए होते हैं। He asked the man at the gate, please sir, is this Plumfield? और वो गंदी सी ड्रेस पहना हुआ लड़का सामने जिसने गेट खोला है उससे पूछता है कि सर क्या ये प्लमफील्ड है? यस, हू सेंट यू? तो वो कहता है कि हाँ जी यही प्लमफील्ड है, आपको किसने भेजा है? Mister Lawrence, I have a letter for the lady. वो बोलता है Nat कि मुझे मिस्टर लॉरेंस ने भेजा है और मेरे पास एक पत्र यानी लेटर है लेडी को देने के लिए। Go up to the house and give it to her, she will see you. Pearson कहता है कि ऊपर जाओ और वहाँ पे उन्हें दे दो ये लेटर, वो तुम्हें देख लेंगी। The boy went up to the house, much encouraged by the pleasant way in which the man spoke. तब Nat ऊपर चला गया लेडी से मिलने और उसे बहुत अच्छा, बहुत ही एनकरेज्ड फील हुआ जिस तरह से उस आदमी ने Nat से बात की। Through the soft spring rain that fell on the green grass, वो हरी घास पे जिस पे सॉफ्ट स्प्रिंग रेन, वसंत की बारिश पड़ी हुई थी हल्की हल्की, वहाँ से गुजरा। Nat Blake, for that was the name of the little boy. और जो Nat था उसका क्या नाम था पूरा? Nat Blake. Saw a large house, वो एक बड़ा सा घर देखता है जब वो ऊपर फ्लोर पे जाता है ना करके। With an old fashion porch, और उस घर का बहुत ही पुराने तरीके का पोर्च यानी बरामदा होता है। White steps and light shining in the windows. White steps यानी चौड़ी सीढ़ियाँ। उस घर में बहुत ही चौड़ी सी सीढ़ियाँ थी और खिड़की के पास लाइट जो है वो चमक रही थी। Nat could hear the hum of the young voices and the house looked hospitable enough. Nat को इस घर में जवां बच्चों की आवाज़ सुनाई दी, साथ ही साथ वो घर उसे बहुत ही हॉस्पिटेबल यानी मेहमान नवाजी यानी बहुत ही फ्रेंडली सा लगा। He rang the bell and waited. उसने बेल बजाई और इंतज़ार किया। A rosy-faced maid servant opened the door and smiled as she took the letter which he offered. एक गुलाबी चेहरे वाली नौकरानी ने दरवाजे को खोला और हँसते हुए उससे लेटर ले लिया जो Nat ने उसे दिया।
She asked him to wait in the hall. उसने Nat को हॉल में इंतजार करने के लिए कहा। The house seemed to swarm with boys, boys of all sizes. So उस घर में बहुत से लड़के थे। बॉयज ऑफ ऑल साइजेस मतलब लगभग हर उम्र का लड़का वहाँ पे था। Suddenly a boy with a book under his arms came up to greet the newcomer. तब अचानक से एक लड़का आता है जिसने अपने आर्म के नीचे एक बुक पकड़ी होती है। वो Nat से मिलने आता है। Have you seen Auntie Joe? He asked. वो कहता है कि क्या तुमने आंटी जो को देखा है? I have not seen anybody, I am waiting. तो Nat जवाब देता है मैंने किसी को भी नहीं देखा, मैं इंतजार कर रहा हूँ। Did Uncle Laurie send you? क्या अंकल लॉरी ने तुम्हें भेजा है? आस्क्ड द बॉय. लड़का पूछता है। हुज नेम वॉज डेमी. जो लड़का पूछ रहा है उसका नाम होता है डेमी। Mister Lawrence did. तो Nat बोलता है नहीं, मुझे मिस्टर लॉरेंस ने भेजा है। Oh, we call him Uncle Lorry. तो डेमी बोलता है कि हाँ, हम उन्हें अंकल लॉरी कहते हैं। He always sends nice boys here. वो हमेशा यहाँ अच्छे लड़के ही भेजते हैं। Nat was happy to hear the remark. Nat को ये सुनकर बहुत ही अच्छा लगा। So this is my new boy. तो ये मेरा नया लड़का है। I am glad to see you my dear. मेरे प्रिय, मुझे तुम्हें देखकर अच्छा लगा। And hope you will be happy here. और उम्मीद करती हूँ तुम भी यहाँ खुश रहोगे। Said the lady whom Nat had been waiting to see. वो औरत Nat से कहती है जिसके लिए Nat इंतजार कर रहा होता है। The lady had a kind motherly look. Lady का ममतामयी लुक था, लाइक जैसे हमारी मदर होती है ना, ऐसे बहुत ही काइंड सी, वैसे ही वो लेडी थी। She drew him to her and said I am Mother Bear. तो वो लड़के को अपने पास पकड़ती हैं, खींचती हैं और कहती हैं मैं हूँ Mother Bear. That gentleman is Father Bear. और ये जो जेंटलमैन यहाँ खड़े हैं ये हैं Father Bear. And these are two little bears. और ये दो छोटे बेयर्स हैं। Come here boys and see Nat. वो अपने दोनों बच्चों को बुलाती हैं और कहती हैं यहाँ आओ बच्चों और ये देखो ये है Nat. The two boys Rob and Teddy merely grinned at him but Mister Bear shook hands and pointing to a low chair near the fire said warmly, there my dear son, sit down there and dry your wet feet at once. Mister Bear के दोनों लड़के रोब और टेडी उसे देखकर सिर्फ हल्के से मुस्कुराए, लेकिन मिस्टर बेयर ने अपने हाथ आगे किए और हैंडशेक किया, यानी मिस्टर बेयर ने Nat के साथ हाथ मिलाया।
और जो चेयर पड़ी थी आग के पास उसकी तरफ इशारा कराया कि मेरे प्रिय बेटे इस पे बैठो और अपने गीले पाँव को सुखा लो। When Nat went to school on Monday morning, he trembled inwardly, for he was afraid that everyone could come to know how ignorant he was. Monday morning यानी सोमवार की सुबह जब Nat स्कूल जाता है तो वो अंदर से एकदम डर जाता है कि सबको पता चल जाएगा कि मैं कितना इग्नोरेंट हूँ, यानी कि मुझे कुछ भी नहीं आता है। Mister Bear gave him a seat in the deep window so that no one could hear or see the mistakes he made. Mister Bear ने उसे नीचे यानी साइड की तरफ विंडो साइड सीट दी कि जहाँ उसे कोई ना देख सके ना सुन सके कि वो गलती क्या कर रहा है। He was very grateful to Mister Bear for that, और वो इसके लिए मिस्टर बेयर का बहुत ज़्यादा आभारी था। He worked diligently, उसने बहुत ही केयरफुली, बहुत ही डेडिकेशन के साथ काम किया। One day Mister Bear called Nat and said to him, एक दिन मिस्टर बेयर Nat को बुलाते हैं और उससे कहते हैं, Don't work so hard my dear, there is enough time, you will tire yourself out. इतनी कड़ी मेहनत मत करो मेरे प्रिय, बहुत टाइम है, तुम अपने आप को थका लोगे। But I must work hard to catch up with them, said Nat, referring to the other boys. Nat कहता है कि मुझे मिस्टर बेयर का साथ पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। दूसरे बॉयज़ का जिक्र करते हुए Nat ये कहता है, They know so much and I don't know anything. बोलता है बाकी लड़कों को तो बहुत कुछ पता है लेकिन मुझे कुछ भी नहीं पता है, मैं कड़ी मेहनत करूंगा। Nat was really surprised to see how much the boys knew of grammar, history and geography. Nat सच में बहुत ज़्यादा चौंक जाता है ये जानकर कि बाकी लड़कों को ग्रामर भी बहुत आती है, हिस्ट्री और ज्योग्राफी भी बहुत ज़्यादा नॉलेज है सब्जेक्ट्स का। They seem so knowledgeable compare to him, और उनके कंपैरिजन में Nat को कुछ भी नहीं आता था। You know many things that they don't know, said Mister Bear sitting down beside him. Mister Bear उसके पास बैठते हैं और उसे कहते हैं कि क्या तुम्हें पता है ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनके बारे में उन लड़कों को भी नहीं पता है। Do I, said Nat without believing him in the least. क्या मुझे पता है? Nat पूछता है। खुद पे उसे इतना विश्वास नहीं होता है लेकिन फिर भी पूछता है। Yes, for instance you keep your temper which Jack who is clever at figures can not. हाँ, मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर इंस्टेंस मतलब एग्जाम्पल देता हूँ, तुम शांत रहो। कीप your temper यानी शांत रहो। जैसे मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि जैक है जो चालाक तो बहुत है लेकिन उसे फिगर्स यानी मैथ बिल्कुल भी नहीं आता।
That is a lesson which you have learned very well. ये एक सीख है जिसे तुम्हें बहुत अच्छे से सीखना होगा। Besides you can play the violin which no one can. इसके अलावा तुम वायलिन भी बजा सकते हो जो कोई भी नहीं बजाता। But what is more important is that you care to learn something. लेकिन सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो ये बात है कि तुम क्या सीखना चाहते हो, तुम वो करो। Work hard and you will see that things will become easy for you. कड़ी मेहनत करो और तुम देखोगे कि चीज़ें तुम्हारे लिए खुद ब खुद आसान होती जा रही हैं। Although Nat was aware that he knew very little, his face brightened up and he felt encouraged. Nat को पता होता है कि उसे बहुत कम नॉलेज है, लेकिन ये सब बातें सुनकर मिस्टर बेयर की उसका चेहरा चमचमा जाता है और वो बहुत ही कॉन्फिडेंट, बहुत ही एनकरेज्ड फील करता है। Yes, I can keep my temper because my father's temper and rough treatment taught me that. Keep my temper यानी शांत, मैंने पहले भी बताया। तो Nat कहता है कि हाँ मैं शांत रह सकता हूँ क्योंकि मेरे पापा के टेम्पर यानी गुस्से और बहुत गंदे ट्रीटमेंट, उनका जो बहुत गंदा बर्ताव था मेरी तरफ, उसने मुझे ये सिखाया है। I can play the fiddle although I don't know where the Bay of Biscay is, thought Nat. Fiddle यानी कि बेला एक इंस्ट्रूमेंट होता है। वो कहता है कि हाँ मैं बेला बजा सकता हूँ। Nat सोचता है कि लेकिन मुझे नहीं पता है कि वो कहाँ है। Aloud he said, I do want to learn and I will try. और वो ज़ोर से कहता है कि हाँ मैं सीखना चाहता हूँ और मैं कोशिश करूँगा। Only if my school fellows don't laugh at me, I will get on fine. ये सिर्फ तभी हो सकता है कि जो मेरे साथ पढ़ने वाले हैं वो मुझ पर हंसे ना, बाकी मैं धीरे धीरे ठीक हो जाऊंगा। Nat's new friend Demi assured him that no one would laugh at him. Nat का जो नया दोस्त होता है डेमी, वो उसे विश्वास दिलाता है, अश्योर्ड होता है विश्वास दिलाना, कि कोई भी उस पर नहीं हंसेगा। In fact everyone was glad to help Nat after hearing Nat story. इसके बावजूद सभी Nat की कहानी सुनकर बहुत खुश होते हैं और उसकी हेल्प करना चाहते हैं। Nat's frail health did not allow him to study as much as the other boys did. Frail होता है डेलिकेटेड, बहुत ही नाजुक। Nat की कमज़ोर हेल्थ ने उसे पढ़ने की अनुमति, इजाज़त नहीं दी जैसे कि बाकी बॉयज़ पढ़ रहे थे। So various activities were devised for him, one of which was gardening. वो पढ़ तो नहीं पा रहा था, लेकिन उसके लिए बहुत सी एक्टिविटीज़ प्लान की गई, जैसे कि गार्डनिंग, डिवाइज्ड होता है प्लान करना। He worked away at his little garden, watching his plants grow and flourish when spring came. Nat's health improved too. उसने अपने छोटे से बगीचे यानी गार्डन में काम करना शुरू किया। उसने प्लांट्स को बढ़ते हुए देखा और खिलते हुए देखा जब वसंत यानी स्प्रिंग सीजन आया।
Nat की जो हेल्थ थी उसमें भी सुधार आ गया। Mister Lawrence did not forget him. Mister Lawrence Nat को भूले नहीं थे। He sent Nat clothes, books, music and kind messages. वो Nat को कपड़े, किताबें, गाने और बहुत ही अच्छे अच्छे मैसेजेस भेजा करते थे। Demi would read and explain to him books like Robinson Crusoe and the Arabian Nights that delight children. Demi वो किताब पढ़ के और वो सारी बुक्स पढ़ के Nat को सुनाया करता था, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा खुशी देती थी। One day Nat went running to Mr. Bear and asked, May I go and play the fiddle for some people who are going to have a picnic in our woods? एक दिन Nat दौड़ता हुआ मिस्टर बेयर के पास जाता है कि क्या मैं जा सकता हूँ और फीडल बजा सकता हूँ उन लोगों के लिए जो हमारे जंगलों में पिकनिक बनाने के लिए आए हैं। वुड्स होते हैं forest. They will pay me, वो मुझे पैसे भी देंगे। And I would like to earn some money, और मुझे भी अच्छा लगता है पैसा कमाना। And fiddling is the only way I can do it, और फिडलिंग ही एक ऐसा तरीका है जिससे मैं पैसे कमा सकता हूँ। मिस्टर बेयर रेडिली अग्रीड, और मिस्टर बेयर जो है वो मान जाते हैं। That day Nat come home with two dollars in his pocket. उस दिन Nat अपने पॉकेट में दो डॉलर्स कमा के आता है। He also tried his hand at carpentry. वो कारपेंट्री भी सीख रहा था because he had a taste for it. Taste यहाँ मतलब है कि उसे उसका थोड़ा इंटरेस्ट था। Mister Bear believe that a boy must be given work that he has a taste for. Mister Bear ये मानते थे कि लड़के को वो काम देना चाहिए जिसमें उसे इंटरेस्ट हो। टेस्ट मैं दोबारा बोल रही हूँ, it means interest. Give a boy a trade and he is independent. लड़के को काम दो और वो इंडिपेंडेंट हो जाएगा, यानी खुद से काम करने लगेगा, इंडिपेंडेंट हो जाएगा। Work is wholesome and whatever talent these lads possess, be it for poetry or ploughing, it shall be cultivated and made useful to them if possible, was Mr. Bear's philosophy. Wholesome होता है वो चीज़ जो माइंड और बॉडी दोनों के लिए अच्छी हो। तो मिस्टर बेयर कहते हैं कि काम स्वस्थ है और इन लड़कों में जो भी प्रतिभा है, यानी जो भी टैलेंट है, चाहे वह कविता के लिए हो या फिर जुताई के लिए, अगर पॉसिबल है तो खेती की जाए और उनके लिए यूजफुल बनाए जाए। ये मिस्टर बेयर की फिलॉसफी थी। A new world had opened up for Nat and he was happily settled in it. Nat के लिए एक नई दुनिया खुल गई थी और वह उसमें बहुत ही खुशी-खुशी बस गया था।
But Nat had one fault in his character which caused Mister Bear much anxiety. लेकिन Nat के करेक्टर में एक प्रॉब्लम थी जिससे मिस्टर बेयर बहुत ही चिंतित थे। समटाइम्स Nat टोल्ड लाइज, कई बार Nat झूठ बोलता था। Not black lies that might harm somebody, वैसा वाला झूठ नहीं जिससे किसी को प्रॉब्लम हो, बट लाइज, लेकिन छोटे मोटे झूठ। However harmless are after all lies, अगर किसी को प्रॉब्लम भी ना हो झूठ से, लेकिन झूठ तो झूठ होता है। I used to tell lies because I was afraid of father and now I do it sometimes because the boys laugh at me. मैं झूठ इसलिए बोलता था क्योंकि मैं अपने पापा से डरता था या नफरत करता था, और अभी भी मैं झूठ बोलता हूँ क्योंकि लड़के मुझ पर हंसते हैं। I know it's bad but I forget. मुझे पता है ये बुरा है लेकिन मैं भूल जाता हूँ। सेड Nat वन डे, एक दिन Nat कहता है। Looking depressed on account of his sins, जो उसने गलत काम किए हैं उन बातों को लेकर वो थोड़ा चिंतित लग रहा था। If you think it will cure me you may punish me. अगर आपको लगता है कि ये मेरे को ठीक कर देगा, मेरी बुरी आदतें छुड़वा देगा, तो आप मुझे पनिश भी कर सकते हैं। Mister Bear smiled but shook his head. Mister Bear smile करते हैं और अपने सर को हिलाते हैं। I have an idea, मेरे पास एक सुझाव है। Whenever you tell a lie I will not punish you, you shall punish me. जब भी तुम झूठ बोलोगे मैं तुम्हें पनिशमेंट नहीं दूंगा, लेकिन तुम मुझे पनिशमेंट देना। How? Asked Nat startled at the idea. लेकिन कैसे? ये बात सुनकर, ये आइडिया सुनकर Nat चौंक जाता है। You shall ferule me in the good old fashion way. Ferule होता है किसी फ्लैट लकड़ी के साथ मारना। मिस्टर बेयर कहते हैं कि जैसे पुराने ज़माने में मारते थे वैसे ही तुम मुझे किसी फ्लैट लकड़ी के साथ मारना। I seldom do it myself but it may make you remember better if you have to give me pain. Mister Bear कहते हैं कि शायद नहीं मैं खुद को ऐसा करूंगा, लेकिन अगर तुम मुझे मारोगे तो उसका जो दर्द है वो तुम्हें हमेशा एहसास दिलाता रहेगा। Strike you, oh I could not, cried Nat. आपको मारना है, ओ मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता, Nat रोने लगता है। Then mind the tripping tongue of yours, तो अपनी ये झूठ बोलने वाली जुबान पे काबू रखो। I have no wish to be hurt but I would gladly bear pain to cure this fault of yours. मुझे कोई भी इच्छा नहीं है कि मैं मार खाऊं या मुझे दर्द हो, लेकिन मैं ज़्यादा खुश होऊंगा कि अगर तुम अपनी इस जुबान पे काबू पा लो और अपनी इन गलतियों को अभी ही सुधार लो। Nat was very careful after that. Nat उसके बाद बहुत सावधान था। His love of Mister Bear was certainly stronger than fear for himself. Mister Bear के लिए उसका प्यार निश्चित रूप से मजबूत था खुद के डर से। But alas one day Nat was off his guard.
लेकिन अफसोस, एक दिन Nat अपने पहरे पर था। Nat had run all over Emil's garden and trampled on the corn. Nat ने एमिल के बगीचे में हर जगह दौड़ लगा दी थी और मक्की को रोन दिया था, यानी तोड़ दिया था। When Emil threatened to thrash him, Nat said he had not done it. जब एमिल ने उसे पीटने की धमकी दी तो Nat ने कहा कि वह उसने नहीं किया है। But Tommy said he had seen Nat at it. लेकिन टॉमी कहता है कि उसने Nat को खेतों में देखा है। He gave his advice and Mister Bear heard it. वो अपनी एडवाइस, सलाह दे रहा होता है और मिस्टर बेयर सुन लेते हैं। Mister Bear notice Nat turn scarlet. Mister Bear notice करते हैं कि Nat का जो रंग है वो लाल हो गया है। He decided to carry out the punishment that he had devised for Nat. Mister Bear ने Nat को पनिशमेंट देने का सोचा जो उसने Nat के लिए डिसाइड की थी। Nat had to strike hard at Mister Bear's hand six consecutive times with the ruler. Consecutive होता है एक के बाद एक, लगातार। Nat को मिस्टर बेयर पर कड़ा प्रहार करना पड़ा, यानी मिस्टर बेयर को मारना पड़ा। उसने मिस्टर बेयर को हाथों में रूलर यानी स्केल से लगातार छह बार मारा। After it all over, Nat threw the ruler on the floor and hugging Mr. Bear's kind hand in both of his own, laid his face down on it, sobbing passionately. ये सब खत्म होने के बाद Nat ने रूलर को फ्लोर पे फेंक दिया और मिस्टर बेयर के हाथों को पकड़कर अपना चेहरा उस पर रख दिया। अपना सर मिस्टर बेयर के हाथों पे रखने के बाद वो बहुत ही उदास हो गया। I will remember, oh I will, he said in a voice that was filled with remorse. Remorse होता है बहुत ही सैड, बहुत ही पेनफुल फील करना। मुझे याद था, हाँ मुझे याद था, वो बहुत ही दुख भरी आवाज़ में ये मिस्टर बेयर को कहने लगा। Nat went upstairs to his room, crying all the while. Nat रोता हुआ ऊपर अपने कमरे में चला गया। He did not come down to dinner. और वो खाना खाने के लिए भी रात को नीचे नहीं आया।
It was only when, after a long time, the boys heard him playing the violin that they said among themselves, "He's all right now."
तभी काफ़ी देर बाद लड़कों ने उसे वायलिन बजाते हुए सुना और लड़कों ने एक दूसरे से आपस में कहा कि अब Nat ठीक है। तो यहाँ आपकी स्टोरी ख़त्म होती है। ये जो आपकी स्टोरी थी ये lousia may alcott के नॉवल से ली गई थी, यानी एक extract था। extract होता है एक पूरी कहानी का छोटा सा हिस्सा। होप आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ आई होगी। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए Playlist class 5th English को चेकआउट कर लें। And don't forget to like, subscribe and share. Thanks for watching.